नमस्कार, मैं हूँ पंकज कुमार। इस खास पेशकश में मैं आपके साथ ये डिस्कस करने जा रहा हूँ कि आखिरकार झारखंड में जो पहले चरण का मतदान हुआ है, उसके बाद जो वोटिंग परसेंटेज सामने आया है वो क्या कुछ कह रहा है। अब आप देखिए कि छियासठ फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है और यकीन मानिए जब जब साठ फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है तो स्थिर सरकार बनी, और जब जब साठ फीसदी से कम मतदान हुआ है तो अस्थिर सरकार बनी है। और इसके कई सारे उदाहरण भी हैं। दो हज़ार पाँच में संतावन फीसदी लोगों ने मतदान किया था और स्थिति बेहद खराब रही थी। कई बार सरकारें बदली गई, राष्ट्रपति शासन भी लगाया गया था। दो हज़ार नौ में भी स्थिति उसी तरह की रही थी। इसलिए अब यह माना जा रहा है कि इस बार जो कि पिछले साल की तुलना में तकरीबन तीन फीसदी ज्यादा वोटिंग परसेंटेज है, जो ये साफ तौर पर बताता है कि जिसकी भी सरकार बनेगी वो क्लियर कट मैंडेट उसको मिलेगा। अब सवाल उठता है कि इस बार किसकी सरकार बन रही है, ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। दरअसल आपको ये बता दूं कि झारखंड में हर बार देखा गया है वोटिंग ट्रेंड को देखते हुए कि सरकार बदली है, इसलिए आप उस अंदाज से देखें तो आपको लगेगा कि क्या इस बार भी सरकार बदल रही है। इसकी संभावना बहुत ज्यादा कुछ राजनीतिक विश्लेषक बता रहे हैं, पर क्या ऐसा होने जा रहा है इसका भी बारीकी से विश्लेषण हम आपके साथ करेंगे। हम आपको सबसे पहले यह बताना चाहेंगे कि जिस तरीके से हर दूसरे चुनाव में परिवर्तन देखा गया है, तो क्या इस बार परिवर्तन होगा? क्या झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार हट जाएगी? इसकी संभावनाएं कितनी है, इसको समझना बहुत जरूरी है। इसके पक्ष में क्या है और इसके विपक्ष में क्या है, यह हमें समझना बहुत जरूरी है। इसके पक्ष में और विपक्ष में जो मैं आपको बता रहा हूं कि jmm की सरकार क्या बदल सकती है। अगर आप देखें तो गांव में वोटिंग परसेंटेज बहुत ज्यादा रहा है, गांव के लोगों में बहुत उत्साह दिखा है, गांव के लोग बढ़ चढ़ करके मतदान में हिस्सा लिए हैं। तो इसका साफ मतलब है कि jmm का मजबूत आधार गांव में दिखा है और bjp का मजबूत आधार शहरी क्षेत्रों में दिखा है। तो इसलिए अगर इस आधार पर आकलन करें तो शायद bjp के लिए यह अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि आप रांची देखें तकरीबन बावन परसेंट के आसपास वोटिंग होता है और आप अन्य जगह पर देखें तो सत्तर फीसदी के से ज्यादा वोटिंग होता है। तो यह क्या बतलाता है? क्या शहरी लोगों ने मतदान में हिस्सा कम लिया, और कम लिया तो क्यों लिया, उनके भीतर उदासीनता क्यों थी? जबकि आपको याद होगा प्रधानमंत्री ने रांची में रोड शो किया। तो सवाल यह उठता है कि कई बार के जीतने वाले विधायक सीपी सिंह जीतेंगे या इस बार उन्हें हार का सामना करना पड़ सकता है, या पिछले चुनाव में 5000 के आसपास जीत का अंतर था वो और कम हो जाएगा। ये एक गंभीर विषय है। दरअसल कई सारे राजनीतिक विश्लेषक ये कह रहे हैं कि नहीं, इस बार वैसा नहीं होगा। गांव में भी bjp ने जिस तरीके से आदिवासी बहुल इलाके में फोकस किया है, लोगों पर ध्यान दिया है, इसलिए आदिवासी अब bjp के पक्ष में बढ़ चढ़ के मतदान कर सकते हैं, इस तरह का की बातें की जा रही है। पर आप अभी तक का पैटर्न देखेंगे तो उससे एक बात बहुत साफ समझ में आ जाएगी कि गांव में लोगों ने jmm को vote किया है, आदिवासी बहुल इलाके में jmm को vote पड़ा है। आपको याद होगा लोकसभा चुनाव में भी झारखंड मुक्ति मोर्चा लेड अलायंस जहां जीती है वो आदिवासी बहुल इलाका था। तो इसलिए ये जो इंडिकेटर है वो bjp के लिए चिंताजनक है। और इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि इस बार पहले चरण के मतदान को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि ऊंट किस करवट बैठेगा, इसको लेकर के अपने अपने तर्क है। अब मैं दूसरी बात करना चाहूंगा आपसे, और दूसरी बात क्या करना चाहूंगा कि कहा यह जा रहा है कि jmm को लेकर के गुस्सा नहीं है, jmm को लेकर के निराशा नहीं है, Hemant Soren को काम करने का कम समय मिला, यह बात काफी सुनाई पड़ी है। तो अगर Hemant Soren को काम करने का कम समय मिला तो क्या Hemant Soren का रिपीटेशन होगा, इसकी भी चर्चा बहुत जोरों पर है। लेकिन दूसरा पहलू इसका यह भी है कि Hemant Soren के प्रति नाराजगी कम हो सकती है, लेकिन congress कमजोर कड़ी है। congress किस तरीके से कमजोर कड़ी है आप इस आधार पर भी समझ सकते हैं कि वोटिंग से एक दिन पहले congress अपना मैनिफेस्टो जारी करती है और इस बात को लेकर के विवाद बढ़ जाता है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के ये खिलाफ है। जी हां, इसको कहा जा रहा है model, model code of conduct MCC के खिलाफ है। bjp ने इसकी शिकायत भी की है और जो राज्य के चुनाव आयुक्त हैं उन्होंने इस मामले को संज्ञान में भी लिया है। बहरहाल ये टेक्निकल पहलू है, मैं इसमें ज्यादा घुसना नहीं चाहूंगा क्योंकि बेहतर होगा इस बारे में चुनाव आयोग फैसला करें, चुनाव आयोग फैसला करे कि सही क्या है और गलत क्या है। लेकिन एक बात तो बहुत साफ तरीके से नजर आती है, वो ये है कि congress चुनाव के लिए भरपूर तैयारी नहीं कर रखी थी। अगर congress ने भरपूर तैयारी की होती तो शायद ऐसा नहीं होता कि चुनाव से ठीक एक दिन पहले जो वो पीरियड होता है जिसमें बहुत लोग कहते हैं कि आप मैनिफेस्टो रिलीज नहीं कर सकते, तो congress ने ऐसा नहीं किया होता। congress ने इतना समय क्यों लिया? क्या ऐसी वजह थी कि मैनिफेस्टो रिलीज करने में भी congress जैसी नेशनल पार्टी को इतना दिन लग गया, इतना समय लग गया, और वो जनता को क्या परोसने जा रही है ये जनता को बताने में congress ने इतना विलंब कर दिया। अब सवाल ये उठता है कि क्या congress इस आधार पर चुनाव जीत पाएगी? अगर hemant soren के पक्ष में माहौल है तो उस हवा में congress को भी जीत मिलेगी, ये एक सवाल उठ रहा है। इसलिए कई लोगों के नाम चर्चा में हैं और कहा जा रहा है कि नहीं, hemant soren शायद अपनी सीट बचा भी लें जितना वो पिछली बार जीते थे, पर इस बार congress उतनी सीटें बचाने में कामयाब नहीं रहेगी, इस तरह की बात भी कही जा रही है। दरअसल कहा जा रहा है कि जो सरयू राय पिछली बार रघुवर दास को हराने जमशेदपुर पूर्वी पहुंच गए थे, वो सरयू राय इस बार जमशेदपुर पश्चिम से लड़ रहे हैं और सरयू राय बन्ना गुप्ता को हराने जा रहे हैं, यानी बन्ना गुप्ता की सीट फंसी हुई है। अब हरा पाएंगे कि नहीं हरा पाएंगे ये तो फाइनल परिणाम चुनाव परिणाम के बाद ही कहा जाएगा, लेकिन कहा जा रहा है कि congress की कई सीटें फंसी हुई है और congress की कई सीटें फंसी होने की वजह से कई सारे एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि इस बार congress का आंकड़ा सिंगल डिजिट में रहेगा। जहां तक आरजेडी का सवाल है तो वो भी एक सीट से ज्यादा नहीं जीतने जा रही है। तो अगर congress का परफॉर्मेंस खराब रहता है और आरजेडी का परफॉर्मेंस खराब रहता है तो आप बताइए फिर सरकार कैसे बनेगी। ये एक बड़ा आधार रखा जा रहा है जो bjp के पक्ष में जो एक आधार रखा जा रहा है कि परिवर्तन की हवा क्यों है, और यह भी कहा जा रहा है कि बेरोजगारी बड़ी समस्या है। hemant soren ने जो वादे किए थे चुनाव में, hemant soren उसको पूरा करने में कामयाब नहीं रह पाए। वैसे hemant soren के पक्ष में एक बात बड़ी जोर शोर से कही जा रही है, वो ये कि hemant soren ने मैया योजना लागू करके महिलाओं को अपनी तरफ आकर्षित किया है। अब सोचिए कि चर्चा में लोग इस तरह की बात करते हैं कि 2100 पर 2500 पड़ा भारी, मतलब बहुत साफ है कि अभी तो hemant soren 18 से 50 साल के उम्र की महिलाओं को 1000 रुपया दे रहे हैं, लेकिन यही hemant soren जब जीतते हैं तो अगली बार, क्योंकि उन्होंने कैबिनेट से पास करा दिया, इसलिए यह भी सवाल उठाया जा रहा है कि कैबिनेट से जो 2500 पास कराया गया है, क्या bjp जीतेगी तो क्या उसको 2100 करेगी, क्योंकि bjp ने अपने मैनिफेस्टो में 2100 रुपया महिलाओं को देने की बात कही है। इसलिए कहा यह जा रहा है कि hemant soren ने इस मुद्दे पर बाजी मार ली है, पर hemant soren और congress दोनों मिलकर के 72 सीटों पर चुनाव जीत रहे हैं। पहले चरण में 43 सीटों पर चुनाव हुआ है और अगर आप देखें तो 43 में 20 सीट ऐसा है जो शेड्यूल ट्राइब्स के लिए रिजर्व है। तो कहा यह जा रहा है कि आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र विधानसभा सीट जो 28 है उनमें 20 में चुनाव हो चुका है। अगर आप कोल्हान की बात करें तो जहां से चंपई सोरेन आते हैं 14 सीटों पर चुनाव हो, हो चुका है। अगर आप उत्तरी छोटा नागपुर और दक्षिणी छोटा नागपुर की बात करें तो वहां पर 20 सीट पर चुनाव हो चुका है और अन्य जगह पर 9 सीट पर चुनाव हो चुका है। तो 43 सीटों पर जो चुनाव हुआ है और उसमें 20 शेड्यूल ट्राइब्स बाहुल्य क्षेत्र हैं, वहां पर क्या असर होगा? तो वोटिंग परसेंटेज देखने के बाद लोगों के मन में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। इसलिए यह गंभीर सवाल उठ रहा है कि क्या इस बार झारखंड अपने पुराने ट्रेंड को बदलेगा, मतलब Hemant Soren का रिपीटेशन होगा, या झारखंड अपने पुराने ट्रेंड पर ही कायम रहेगा और इस बार परिवर्तन फिर से देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है, बहुत बड़ा मुद्दा कुशासन है, बहुत बड़ा मुद्दा आदिवासी बाहुल क्षेत्रों में आदिवासियों की घटती जनसंख्या है जो कि 44 परसेंट से 28 परसेंट पर पहुंच गया। तो इन सारे मुद्दे को क्या bjp ग्रामीण क्षेत्रों में भी भुना पाई है, इस पर भी चर्चा बहुत जोरदार तरीके से चल रहा है। और एक बात जो लगातार लोग कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से congress कमजोर हुई है, congress के नेताओं के घर पर करोड़ों करोड़ रुपए मिले हैं, आलमगीर आलम 30 करोड़ रुपया उनके घर पर, और आज भी अमित शाह ने इस बात को पुरजोर तरीके से गिरिडीह में उठाया है। आपको याद होगा धीरज साहू के घर पर साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए बरामद हुए। तो कहा यह जा रहा है कि इससे congress की मट्टी पलीद हुई है, आपस में congress की लड़ाई बहुत जोरदार रही है, मंत्री बनने की वजह से Hemant Soren सरकार हमेशा अनस्टेबल दिखी है और ये सारी प्रॉब्लम congress के साथ ही थी। इसलिए अगर आप इन चीजों पर ध्यान देंगे तो congress और आरजेडी को कमजोर कड़ी बता करके कहा यह जा रहा है कि Hemant Soren भले ही बढ़िया परफॉर्म करें, पिछले, पिछला जो परफॉर्मेंस था उसको रिपीट करें, लेकिन congress और आरजेडी की वजह से Hemant Soren को हार का सामना करना पड़ सकता है। पर क्या ये वाकई ऐसा होगा? क्योंकि आपको बता दें कि बिहार में congress आरजेडी के सहारे पॉलिटिक्स करती है, ये बात किसी से छिपा हुआ नहीं है। आरजेडी congress की मजबूत एलाई है और जहां तक झारखंड का सवाल है तो Hemant Soren congress के मजबूत एलाई हैं। ऐसे में अगर Hemant Soren के पक्ष में हवा बह रही है तो क्या congress के विपक्ष में हवा बहेगी, ये भी गंभीर सवाल है। इसलिए जो वोटिंग परसेंटेज बढ़ने को लेकर के अपने अपने दलील दिए जा रहे हैं वो काफी चौंकाने वाले हैं। ऐसे में गंभीर सवाल ये उठ रहा है कि इक्यासी विधानसभा सीट वाले झारखंड में इस बार किसकी सरकार बनेगी, ये कोई भी पुख्ता तौर पर कह पाने में आ, कह पाने में समर्थ नहीं दिख रहा है। उस, उसके कई सारे लॉजिक्स भी हैं तो उसके काउंटर लॉजिक्स भी हैं। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि तीन फीसदी का जो वोटिंग परसेंटेज का अंतर है वो ये चीज तो साफ कह रहा है जो पिछले कई सालों से 25 सालों में झारखंड में देखा गया है कि अगर इतना बड़ा अंतर है तो निश्चित तौर पर स्थिर सरकार तो बनेगी, पर वो किसकी बनेगी इसको लेकर के कई दावे भी हैं, पक्ष में भी और विपक्ष में भी। तो इस खास एपिसोड में इतना ही। ताजा तरीन खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए TV9। धन्यवाद, नमस्कार।